Rajasthan में फरवरी 2024 से जो paymanager जो ऑनलाइन सैलरी बनती थी, अब ये जो सैलरी है IFMS 0.3 portal से बनना शुरू हो चुका है। फरवरी से ये स्टार्ट हो चुका है और जो भी काम paymanager से होता था अब paymanager की जगह IFMS portal से इसकी जो सुविधा है, सुविधा यहाँ पर शुरू कर दी गई है। पहले जिस तरह से हम लोग पे स्लिप डाउनलोड करते थे या फिर GA-55 download करते थे, अब ये सारा काम है IFMS portal से होगा। IFMS portal पे भी यदि आप लोगों को कुछ profile update करवानी है तो आप लोग अपने DDO से कांटेक्ट कर अपने जो paymanager चल रहा है अभी उस पर आप लोग डिटेल अपडेट करवा दीजिएगा, वहां पर ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि IFMS जो पोर्टल है उससे आप लोग GA-55 कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, paymanager कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, फॉर्म 16 कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और भी बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे इनकम टैक्स डिडक्शन किस प्रकार से हो सकता है, एडवांस सैलरी का भी ऑप्शन इस पोर्टल पर यहाँ पर ओपन हो चुका है। तो ये जो सारी जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इससे पहले यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि shaladarpan, SSO ID और IFMS portal से संबंधित आगे आने वाली जो भी अपडेट है वो उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोग अपनी SSO ID के जो आईडी और पासवर्ड डालकर या कैप्चा डालकर लॉगिन हो जाना है। लॉगिन हो जाने के बाद में इस तरह का पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब आप लोगों को यहाँ पर एक जो पोर्टल है वो पोर्टल ढूंढना पड़ेगा। IFMS 3.0 वाला जो पोर्टल है वो पोर्टल आप लोगों को यहाँ पर ढूंढना होगा। तो देखिए यहाँ पर जो अदर एक्टिव ऐप है, अदर एक्टिव ऐप के अंदर आपको वो जो ऑप्शन है वो ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा। आप लोग यहाँ से सर्च कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने पहले सर्च कर रखा है इसलिए मेरा जो ऑप्शन है वो सबसे ऊपर आ रहा है। आप लोग इस वाले जो ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा इस वाला ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में इस तरह का पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, एक्सेस वर्कशॉप और एक्सेस एम्प्लॉय सेल्फ सर्विस। ये जो एक्सेस वर्कशॉप वाला जो ऑप्शन है वो DDO के लिए है। हम यहाँ पर स्वयं का खुद का यदि आप लोग पोर्टल ओपन करना चाहते हैं तो एम्प्लॉय सेल्फ सर्विस वाला इस वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है। पोर्टल ओपन हो जाने के बाद में देखिए यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने यहाँ पर ओपन हो चुके हैं। अब यहाँ पर हम लोग पे स्लिप डाउनलोड करना चाहते हो, देखिए सबसे फर्स्ट वाला ऑप्शन ही दिख रहा है माई इंफॉर्मेशन के अंदर आप लोग पे स्लिप वाला ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ से आप लोग अपना जो वर्ष है वो वर्ष यहाँ सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ से आप लोग मंथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पर मैं फरवरी चूज करता हूँ तो फरवरी यहाँ पर मैंने क्लिक कर लिया है। अब देखिए यहाँ पर डाउनलोड वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। इस डाउनलोड वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ सिंपली क्लिक करना है तो आपकी जो पे स्लिप है पे स्लिप डाउनलोड हो जाएगी। अभी देखिए क्योंकि फरवरी का जो बिल है वो बिल नहीं बना है, इस कारण से ये जो सारी यहाँ पर जो ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे आप लोगों को यहाँ पर खाली ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। जैसे ही आप लोगों के बिल बन जाएगा तो बिल बनने के बाद में जो जैसे हम लोग paymanager से डाउनलोड करते थे उसी तरह से यहाँ पर डाउनलोड होने के बाद में इसकी जो पूरी जानकारी वो पूरी जानकारी यहाँ पर फिलअप होकर आ जाएगी। इसी तरह से यदि हम लोग GA-55 download करना चाहते हो देखिए GA-55 का ऑप्शन यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा और यहाँ से डाउनलोड वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। इस डाउनलोड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है तो ये आपके लोगों के यहाँ पर GA-55 download हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर GA-55 में भी कुछ नहीं बता रहा है, सिर्फ दिसंबर की सैलरी बता रही है। तो जैसे ही इस पोर्टल के ऊपर आपकी सैलरी बनेगी तो यहाँ पर आगे ऑटोमेटिक यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पर और भी बहुत सारे ऑप्शन दे रखे हैं कि टैक्स कैलकुलेटर है, इनकम टैक्स डिडक्शन यदि आप लोग करवाना चाहते हो तो इस वाला ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करके करवा सकते हैं। ट्रैक ट्रांजिशन है, व्यू फॉर्म 16 यहाँ पर देखिए यहाँ पर दिया गया है। तो अभी यहाँ पर ये ऑप्शन ओपन नहीं हुआ है इसलिए यहाँ पर आपको हम क्लिक नहीं कर सकते, लेकिन जैसे ही यहाँ पर ये काम करना शुरू हो जाएगा तो यहाँ से आप लोग अपना जो फॉर्म 16 डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा पेमेंट लेजर वाला ऑप्शन दिख रहा है, रिवीजन इन सैलरी वाला ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को दिखाई देगा। यहाँ पर भी आप लोगों को यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, जैसे देखिए एडवांस सैलरी आप लोग लेना चाहते हो तो इस वाले ऑप्शन पर जाकर आप लोग जो एडवांस सैलरी है उसको आप लोग यहाँ पर प्रोसेस कर सकते हैं। इसके अलावा भी यहाँ पर और बहुत सारे ऑप्शन है, पर्सनल डिटेल का ऑप्शन है, एड्रेस डिटेल का ऑप्शन है। तो इस प्रकार से आप लोग अपने पे सैलरी है GA-55 Download कर सकते हैं। फॉर्म 16 के लिए यहाँ पर ये ऑप्शन दे रखा है, लेकिन अभी ये ऑप्शन एक्टिव नहीं हो, हो रहा है, इसलिए जब भी एक्टिव होगा यहाँ से आप लोग फॉर्म 16 Download कर सकते हैं। इस प्रकार से आप लोग अपने पे स्लिप और GA-55 Download कर सकते हैं। यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। यदि आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि IFMS portal से संबंधित आगे आने वाले जो भी अपडेट है उसकी जानकारी सबसे पहले आप लोग को मिलती रहे।